सेल यानी steel authority of India limited की तरफ से ITI pass out, diploma pass out और ग्रेजुएट कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिसशिप आई हुई है, जो कि यहाँ पे राउरकेला स्टील प्लांट जो है इनका यहाँ से निकाली गई है। तो अगर आप भी इसमें एलिजिबल हैं तो आपको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। 30 नवंबर 2022 लास्ट डेट है। कैसे फॉर्म अप्लाई करना आईटीआई कैंडिडेट्स को ट्रेड अप्रेंटिसशिप के लिए देखेंगे कंप्लीट इस वीडियो में। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जिससे आपको सारी इन्फॉर्मेशंस, अपडेट्स, नोटिफिकेशन वीडियोज़ के एंड पढ़ाई के वीडियोज़ सब कुछ आपको यहाँ पे मिलता रहेगा। इसके साथ साथ आप हमारा चैनल है टेलीग्राम पर Tech Study ITI, उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको रेगुलर बेसिस पे सारी अपडेट पोस्ट होती रहती है, पीडीएफ भी आपको वहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं। यहाँ पे देखेंगे राउरकेला स्टील प्लांट की तरफ से, जो कि सुंदरगढ़ उड़ीसा में है, ये जारी किया गया था नोटिफिकेशन, जिसमें ट्रेड अप्रेंटिस की 113 पोस्ट है, टेक्नीशियन अप्रेंटिस की 107 और ग्रेजुएट अप्रेंटिस की टोटल 41 पोस्ट है। मिनिमम एज 18 साल एंड मैक्सिमम 24 साल यहाँ पे रखी गई है। ऐसे कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। एंड जो रिजर्वेशन है वो जो उड़ीसा गवर्नमेंट का गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे रिजर्वेशन रहेगा और जो परसेंटेज बेसिस पे आपका यहाँ पे जो है सिलेक्शन किया जाएगा। लास्ट डेट आप देख सकते हैं 30 नवंबर 2022 है। सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन एप्लीकेशन लिए जाएंगे। ITI candidate apprenticeship India dot G O V dot in से अप्लाई करेंगे and graduate and technician apprenticeship के लिए एमएचआरडी जो नैट्स पोर्टल है उसके थ्रू आपको अप्लाई करना है। आइए देखते हैं अप्लाई करने का कंप्लीट प्रोसेस। तो अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, apprenticeship India dot G O V dot in पर आ जाना है। अगर आपने अभी तक इस पर आईटीआई कर लिया या कर रहे हैं, आपने इस पर अभी तक अकाउंट नहीं बनाया, रजिस्टर नहीं किया खुद को, तो आप यहाँ पे खुद को ज़रूर रजिस्टर कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, प्रोफाइल को 100% कैसे कंप्लीट करना है, उसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन अपना खुद से मोबाइल से कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात करेंगे कैसे आपको अप्लाई करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको कर लेना है लॉगिन। आइए लॉगिन कर लेते हैं। आजकल लॉगिन में आपके मोबाइल पे एक ओटीपी भी जाता है, उसी के बेसिस पे आपका यहाँ लॉगिन होता है। जैसे यहाँ लॉगिन पे क्लिक करेंगे, देखिए ओटीपी चला आया मोबाइल पे। अभी इसको एंटर करना होगा यहाँ पे। जैसे ओटीपी आप एंटर करेंगे यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा, आपकी प्रोफाइल यहाँ ओपन हो जाएगी। अभी आपको इस तीन लाइन पे क्लिक करना है, अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटीज़ पे क्लिक कर देना है। दोबारा इस लाइन पे आपको फिर से क्लिक कर देना है, जिससे ये वाला पोर्शन मिनिमाइज हो जाए। अब यहाँ आप देखेंगे कुछ इस तरह से अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटीज़ वाला जो ऑप्शन है ओपन हो गया। यहाँ लोकेशन है, कोर्सेज है, इस्टेब्लिशमेंट नेम है। तो हम क्या करेंगे, इस्टेब्लिशमेंट नेम से यहाँ सर्च करेंगे। हमें यहाँ टाइप करना है सेल। जैसे आप सेल टाइप करेंगे, इसके बाद आपको राउरकेला, देखिए ऊपर आ गया SAIL Rourkela steel plant. इसी पे क्या करना है, हमें क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, आप थोड़ी देर वेट करेंगे तो नीचे वाले पोर्शन पे आप देखेंगे फिल्टर में SAIL Rourkela स्टील प्लांट लग जाएगा। एंड इसके नीचे आपको 14 अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं देखने को मिलेंगे। आईटीआई के यहाँ पे चौदह ट्रेड एलिजिबल हैं, बट एक दो ट्रेड ऐसे हैं जिनके नाम यहाँ दो बार हैं। जैसे पहला आप देखेंगे कोपा, एंड यहाँ कुछ चीज़ें ऐसी मेंशन रहती हैं जो कि इस पोर्टल का फॉल्ट है या आप कह सकते हैं इस्टेब्लिशमेंट का फॉल्ट है, वो अपडेट नहीं करते हैं। जैसे वैकेंसी पोस्ट कब हुई तो दिखा रहा है 2020 का डेट, ड्यूरेशन है 15 मंथ, जबकि एक्चुअल में रहेगा वन ईयर का। तो ये सारी चीज़ें अपडेट होनी चाहिए एंड धीरे धीरे पोर्टल अपडेट होगा, तो इस पर आप मत जाइएगा। आपको क्या करना है, सिंपली अप्लाई पे क्लिक करना है, लोकेशन देख के अपने ट्रेड के अकॉर्डिंग आपको अप्लाई कर देना है। नीचे आप देखेंगे अटेंडेंट ऑपरेटर केमिकल प्लांट है, इसके नीचे मैकेनिक डीजल है। कोपा की देखिए दो बार दिख रही है वैकेंसी, तो आप दोनों पे अप्लाई कीजिएगा जिसमें भी आप शॉर्ट लिस्ट हों। नेक्स्ट है आप देखेंगे इलेक्ट्रीशियन का है, इसके नीचे इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, SAIL Rourkela steel plant fitter का है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, लेबोरेटरी असिस्टेंट है, मशीनिस्ट है, ठीक, mechanic motor vehicle, RAC, turner, इस तरह से आपको यहाँ सभी ट्रेड देखने को मिल जाएंगे। तो जो आपका एलिजिबल हो, जो आपका ट्रेड हो, सपोज करिए मान लीजिए आपका ट्रेड है यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक, तो आप क्या करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे, एनी लोकेशन में आप प्राइमरी लोकेशन चूज करेंगे और ओके कर देंगे। देखिए आ गया अप्लाइड सक्सेसफुली। तो इस तरह से आप जिस ट्रेड में अप्लाई करना चाहें अप्लाई कर सकते हैं। एंड फिर आप यहाँ से अपने डैशबोर्ड में आके आप अपना एप्लीकेशन चेकआउट भी कर सकते हैं। टोटल एप्लीकेशंस देखिए कितने हैं, अट्ठारह। इसमें आप आएंगे देखेंगे ये SAIL Rourkela plant instrument mechanic में आपने अप्लाई किया है, चार नवंबर को आपने अप्लाई किया है एंड ये अभी क्या है, पेंडिंग है। यहाँ व्यू करेंगे तो ये सिर्फ इस तरह से दिखाई देगा आपको, बाकी डिटेल इसमें दिखाई अभी नहीं देंगी। तो उम्मीद करते हैं आप आसानी से अपने ही मोबाइल फ़ोन से अप्लाई कर पाएंगे। ऐसी आईटीआई की सभी तरह की जॉब की वीडियोज़, अप्रेंटिसशिप की वीडियोज़, उनके फॉर्म कैसे फिलअप करने, कब उनका एडमिट कार्ड आ रहा है, कब उनकी मेरिट लिस्ट आ रही है, इन सभी तरह की अपडेट और इसके साथ साथ आईटीआई के अलग अलग सब्जेक्ट्स, अलग अलग ट्रेड की पढ़ाई की वीडियोज़ आपको चैनल पे रेगुलर बेसिस पे देखने को मिलती हैं। तो उसके लिए बस आप चैनल के साथ अगर जुड़े रहेंगे तो आप हर एक चीज़ से अपडेटेड रहेंगे। Thank you very much. Last में फिर से आपसे रिक्वेस्ट होगी, वीडियो को बिना लाइक किए मत जाइएगा। Thank you.